Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 1st semester में है, ठीक है बेटा, फर्स्ट क्या है सेमेस्टर है आपका, तो, अ, फर्स्ट सेमेस्टर में है और फर्स्ट सेमेस्टर के आप देख रहे हैं जो sociology का पेपर, ठीक है बेटा, sociology, sociology को समाजशास्त्र कहते हैं बेटा। समाजशास्त्र में आप देख रहे हैं मोस्ट important question है, ये पेपर में एग्जाम में बनता है ये क्वेश्चन। यदि कभी भी ऐसा क्वेश्चन आपका आ जाता है कि समाजशास्त्र की प्र-, जो प्रकृति है उसका स्पष्ट करो, समाजशास्त्र की प्रकृति का स्पष्ट करो, कभी ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो आप इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे, मतलब कैसे करके आओगे। तो करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, एक बार आपको मैं पूरा पढ़ के सुना देता हूँ, बस कान में सुन लेना ध्यान से, बस याद हो जाएगा तो, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस इतना आपको यहाँ देखना है। वैसे यहाँ छह बिंदु दे रखे हैं, छह बिंदु सभी याद करने की जरूरत नहीं है, यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा हम तीन बिंदु को याद करेंगे, बहुत हो गया, ठीक है। ज़्यादा याद नहीं करना है हम लोगों को, क्योंकि देखो बना बना के करके आना है आगे, ठीक है। अब जो भी है बना बना के करके आना है बेटा। पूरा क्वेश्चन ऐसा थोड़ी है कि हम छाप के आ जाएंगे, हम लोग किताब में लिखा है ऐसा थोड़ी छाप सकते हैं, उसको बना बना के करके आना है। तो मैं देखो जो बता रहा हूँ उसको ध्यान से पढ़ते रहना, ध्यान से देखना है, आपको समझ में आ जाएगा। लास्ट तक बने रहिए इस वीडियो में, कोई भी दिक्कत आई कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। यदि आप इसका नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जाकर डाउनलोड कर पाएंगे। नोट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है टेलीग्राम का, टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाना, टेलीग्राम पर सारे लिंक दे रखे हैं, आप टेलीग्राम पर वाले ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। अब देखो यहाँ बात करने वाले हैं समाजशास्त्र की प्रकृति का स्पष्ट करो, इस प्रकार से आएगा। प्रकृति क्या होती है समाजशास्त्र की, sociology की प्रकृति के बारे में पूछा है, तो हम देखो कैसे लिखेंगे, उत्तर डालेंगे और यहाँ से लिखेंगे समाजशास्त्र की प्रकृति के संबंध में विचारकों में लंबे समय से ये मतभेद रहा है, मतलब कि उनकी प्रवृत्ति को देखकर, उनकी प्रकृति को, समाजशास्त्र को देखकर जो विचारक हैं, मतलब कहने वाले जो लोग थे, उन्होंने क्या किया, बहुत दिनों के उनके अंदर मतभेद रहा है, मतलब कि अलग-अलग बातें रही हैं सबकी, किसी ने समाजशास्त्र को कुछ कहा है, किसी ने किसका है, कुछ किसी ने कुछ कहा है, सबका अलग-अलग मतभेद रहा है। तो उन्होंने कहा है कि समाजशास्त्र विज्ञान, देखो कह रहा है कि समाजशास्त्र विज्ञान अथवा नहीं है, मतलब विज्ञान है भी और नहीं भी है। कुछ ने कहा कि समाजशास्त्र विज्ञान है, किसी ने कहा भाई समाजशास्त्र विज्ञान नहीं है, अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग राय दी। उसके बाद कहा कि कुछ विद्वान समाजशास्त्र को विज्ञान की श्रेणी में रखते हैं क्योंकि उनका मानना है कि सामाजिक घटनाओं और या फिर एवं सामाजिक पहलुओं का वैज्ञानिक अध्ययन किया जा सकता है। अब कुछ विद्वानों ने कहा, कुछ लोगों ने यह भी कहा कि इन बातों का, इन कह रहा है इस बात पर बल देते हैं, कुछ विद्वान इस बात पर बल देते हैं कि जो सामाजिक घटनाएं हैं उनकी प्रकृति एवं सामाजिक व्यवहार इतना जटिल है कि इनका वैज्ञानिक अध्ययन संभव नहीं है। कि इनका वैज्ञानिक अध्ययन, कुछ लोगों ने कहा कि भाई वैज्ञानिक अध्ययन को किया जाए, लेकिन कुछ लोगों ने कहा भैया ये तो बहुत कठिन और जटिल है, इसको हम वैज्ञानिक अध्ययन, अध्ययन में कैसे रख सकते हैं, संभव नहीं है। तो अलग-अलग राय थी सबकी।
उसके बाद में कहा अतः सामाजिक समाजशास्त्र को विज्ञान नहीं कहा जा सकता। उन्होंने कहा भाई समाजशास्त्र को हम विज्ञान नहीं कह सकते। कुछ लोगों ने कहा, कुछ लोगों ने कहा भाई कि ये तो उसको विज्ञान, समाजशास्त्र विज्ञान कहा जा सकता है। तो अलग अलग सबकी राय थी। अब देखो उसके बाद में क्या हुआ कि कुछ, अब एक थे रोबोट, एक थे रॉबर्ट विस्टिक, उन्होंने क्या कहा अपनी पुस्तक, उन्होंने एक अपनी पुस्तक लिखी, उन्होंने कहा द सोशल ऑर्डर, उन्हें द सोशल ऑर्डर एक पुस्तक का नाम था उनका, उनमें लिखा कि समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति संबंधी विवाद का अंत करते हुए समाजशास्त्र की प्रकृति संबंधी निम्नलिखित विशेषताओं का उल्लेख दिया। उन्होंने कहा कि भाई आप तुम बहुत लड़ाई कर रहे हो आपस में, तुम लोग कह रहे हो कि समाजशास्त्र विज्ञान है, कोई कह रहा नहीं है। तो उन्होंने क्या किया, एक उन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी, उस पुस्तक का नाम था the social order, the social order. अब उन्होंने क्या किया, समाजशास्त्र की जो वैज्ञानिक प्रकृति थी उससे संबंधित विवाद को अंत करते हुए, मतलब कि उस विवाद पर उन्होंने अंत किया कि भैया अब आज के बाद तुम लड़ाई नहीं करोगे कि ये विज्ञान है नहीं है, जो मैं बता रहा हूं वो ध्यान दो। उन्होंने क्या किया, उस प्रकृति को संबंधित कुछ विशेषताएं उल्लेख की। अब विशेषताएं कौन कौन सी हैं, तो, तो मैंने कहा तीन चार विशेषताएं पढ़ लेना बहुत हो जाएंगी। तो देखो पहली विशेषता की बात करनी है, समाजशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है। उन्होंने कहा समाजशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है, ना कि प्राकृतिक विज्ञान, ठीक है। उन्होंने कहा जो सामाजिक समाजशास्त्र है वो सामाजिक विज्ञान है, ना कि वो प्राकृतिक विज्ञान है, ठीक है। उन्होंने कहा, अब उसको उन्होंने कथन में स्पष्ट किया कि एक विज्ञान, देखो एक विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र की प्रकृति भौतिक विज्ञान की प्रकृति से भिन्न है, ठीक है, भौतिक विज्ञान की प्रकृति से भिन्न है समाजशास्त्र, ठीक है। उसके बाद दूसरी उन्होंने विशेषता कहा कि समाजशास्त्र एक वास्तविक विज्ञान है, ठीक है, और आदर्श कह सकते हैं आदर्शात्मक विज्ञान नहीं है। उसको आदर्श, जो आदर्शता होती है, आदर्श कैसे है, आदर्शात्मक विज्ञान नहीं है, वो एक वास्तविक विज्ञान है समाजशास्त्र, ये कहा उन्होंने। उसके बाद में देखो उन्होंने कहा कि समाजशास्त्र में केवल, केवल क्या है का अध्ययन नहीं किया जाता, मतलब क्या है का अध्ययन नहीं किया जाता, क्या होना चाहिए से इसका कोई संबंध नहीं है। क्या होना चाहिए मतलब कि क्या आदर्श है ये नहीं, क्या है ये अध्ययन किया जाता है, लेकिन क्या होना चाहिए इससे उससे कोई संबंध नहीं है समाजशास्त्र का, ये उन्होंने बताया। तीसरा पॉइंट में बेटा क्या हुआ, तीसरा पॉइंट देखेंगे, समाजशास्त्र एक कह रहा है वियुद्ध विज्ञान है, कह रहा है वियुद्ध, वियुद्ध विज्ञान है, व्यवहारहीन कह सकते हैं, व्यवहारहीन विज्ञान नहीं है, एक विरुद्ध कह सकते हैं विशुद्ध सॉरी विशुद्ध विज्ञान है। मतलब क्या है, समाजशास्त्र एक कैसी है बेटा, विशुद्ध विज्ञान है, व्यवहारिक कह सकते हैं व्यवहारिक विज्ञान नहीं है। जैसे यहां देखो अव्यवहारिक विज्ञान नहीं है, मतलब कि एक विशुद्ध विज्ञान, एक विशुद्ध विज्ञान कैसी होती है, एक विशुद्ध विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र का कार्य सामाजिक घटनाओं के वास्तविक ज्ञान के आधार पर सिद्धांतों का प्रतिपादन करना है, ये हो गया। उसके बाद में हम सब आपको पॉइंट पढ़ा देते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे इनमें से तीन पॉइंट ही आप करके आ जाना पेपर में, तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद बोला समाजशास्त्र एक अपूर्ण विज्ञान है।
मूर्त विज्ञान नहीं है। ठीक है, ऐसे बेटा यहाँ बोला है अमूर्त विज्ञान है, माँ होगा अमूर्त, ठीक है। ये क्या है बेटा, समाजशास्त्र एक अमूर्त विज्ञान है, मूर्त विज्ञान नहीं है। समाजशास्त्र की वास्तविक अध्ययन वस्तु सामाजिक संबंध तथा सामाजिक प्रक्रियाएं हैं जिसकी प्रकृति अमूर्त होती है। ऑप्शन नंबर यहां देखो चार का हो गया। पांचवी की बात करेंगे, समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान है, विशेष विज्ञान नहीं है। उन्होंने कहा जो समाजशास्त्र है वो क्या है, सामान्य विज्ञान है, एक विशेष विज्ञान नहीं है। इसका मतलब क्या था, अब उन्होंने यहाँ एक्सप्लेन किया है कि समाजशास्त्र उन, उन सामान्य नियमों को ज्ञात करता है जो विभिन्न सामाजिक घटनाओं से संबंधित होते हैं। इनके या फिर इसके फलस्वरूप एक विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र की प्रकृति समान है, स्पष्ट नहीं है। उसके बाद में छठा उन्होंने पॉइंट लिखा है कि समाजशास्त्र एक तार्किक या अनुभव सिद्ध विज्ञान है। उन्होंने कहा कि समाजशास्त्र उन तथ्यों या फिर तथ्यों के अध्ययन से भी संबंधित है जो तार्किक कह सकते हैं जो तार्किक आधार पर महत्वपूर्ण होते हैं, और इन आधार पर समाजशास्त्र की प्रकृति तार्किक होने के साथ क्या होती है बेटा, होने के साथ ही अनुभव सिद्ध हो भी होती है, मतलब अनुभव सिद्ध भी हो जाती है ये चीज तार्किक होने के साथ साथ। तो ये छह पॉइंट से जो आपको करने थे, आप इनमें से तीन पॉइंट भी कर देना तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे बेटा, लेकिन करके पूरे आना है ध्यान से। आप एक बार समझ लीजिए, जो भी आपको सरल लगे वो तीन पॉइंट याद कर लो और करके आ जाना। ये क्वेश्चन शॉर्ट में आपसे बनता है और शॉर्ट में बना तो आपको दो से तीन नंबर यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। तो Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस नोट्स को आप डाउनलोड कर पाएंगे। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना, टेलीग्राम में सारे लिंक दे रखे हैं। Thank you for watching this video, bye bye.